नमस्कार। आज हम इस वीडियो के माध्यम से ये जानेंगे कि मुद्रा क्या होती है और मुद्रा का विकास कैसे हुआ। तो आइए सबसे पहले हम जानते हैं कि मुद्रा की परिभाषा क्या है। प्रोफेसर रॉबर्टसन के अनुसार मुद्रा वह वस्तु है जो अन्य वस्तुओं के भुगतान में या अन्य व्यावसायिक दायित्वों के लिए स्वीकार की जाए, अर्थात कुछ भी या कोई भी वस्तु जो सामानों के भुगतान में या अन्य व्यावसायिक दायित्वों के लिए व्यापक रूप से स्वीकार किया जाता है, मुद्रा कहलाता है। वाकर के अनुसार मुद्रा वह है जो मुद्रा का कार्य करती है। प्रोफेसर काउथर के अनुसार मुद्रा वह वस्तु है जो सामान्य रूप से विनिमय के साधन के रूप में स्वीकार की जाती है और साथ ही मूल्य के माप और संचय के रूप में कार्य करती है। प्रोफेसर केंट के अनुसार मुद्रा एक ऐसी चीज है जिसे आमतौर पर विनिमय के माध्यम या मूल्य के मानक स्टैंडर्ड ऑफ वैल्यू के रूप में स्वीकार किया जाता है। तो आइए अब हम जानते हैं कि मुद्रा का विकास हुआ कैसे। मुद्रा का आरंभिक विकास आदान प्रदान के माध्यम की पूर्ति हेतु हुआ था। प्राचीन विश्व में मुद्रा के आविष्कार होने से पहले व्यापार या वस्तुओं और सेवाओं का आदान प्रदान पुरातन काल में विनिमय की बार्टर प्रणाली वस्तु विनिमय के द्वारा होता था, क्योंकि व्यक्ति की आवश्यकताएँ साधारण और सीमित थी। लोग आपस में वस्तुओं के आदान प्रदान द्वारा अपनी आवश्यकताओं की पूर्ति करते थे। उदाहरण के लिए एक किसान जुलाहे से वस्त्रों के लिए गेहूँ का आदान प्रदान करता था। यह आदान प्रदान का प्रकार है, जबकि संयोग की बात होती थी कि एक ही समय विक्रेता और खरीदार दोनों की आवश्यकता एक ही समय में पूरी हो। आर्थिक गतिविधियों में वृद्धि के साथ बार्टर प्रक्रिया द्वारा विनिमय बहुत मुश्किल और जटिल हो गया था। इस कारण आदान प्रदान के माध्यम या मुद्रा की आवश्यकता बढ़ गई। तो आइए अब हम देखते हैं कि मुद्रा के विभिन्न रूप कौन-कौन से हैं, जिसमें सबसे पहले है, हमने भी पहले ही बात की कि वस्तु विनिमय बार्टर प्रणाली। तो आरंभिक समय के दौरान कोई भी वस्तु जिसकी प्राय आवश्यकता होती थी वह सर्वसम्मति से मुद्रा के रूप में प्रयोग होती थी। कई वस्तुएँ जैसे मोती, सीप, हाथी दांत, चमड़ा, नमक, बर्तन, हथियार आदि का समय समय पर मुद्रा के रूप में प्रयोग होता रहता था। पशुपालन और कृषि की आजीविका के माध्यम में प्रयोग के साथ पशुओं और अनाज को भी संपत्ति के रूप में माना गया है और मुद्रा के रूप में उपयोग हुआ है। बार्टर प्रणाली में एक व्यक्ति अगर कोई चीज़ खरीदना चाहता है या बेचना चाहता है तो उसमें वस्तुओं का ही प्रयोग आदान प्रदान किया जाता था। अब आगे है धातु मुद्रा, जिसे मेटलिक मनी भी कहा जाता है। बहुमूल्य धातुओं की खोज के बाद उनका प्रयोग मुद्रा के रूप में हुआ। धातु जैसे सोना, चांदी, तांबा आदि का उपयोग होता था, क्योंकि इनको आसानी से संभाल सकते थे और उनकी मात्रा भी आसानी से निर्धारित कर सकते थे। यह लिखित इतिहास के अधिकांश समय में मुद्रा के मुख्य रूप में उपयोग हुआ। मेटेलिक मनी धातु मुद्रा में जो धातु थे, हमारे जो कीमती धातु थे, जैसे सोना है, चांदी है, तांबा है, इनका उपयोग भी मुद्रा के रूप में किया जाता था। कागजी मुद्रा, जिसे हम पेपर मनी भी कहते हैं, सोने और चांदी के सिक्कों को जगह जगह ले जाना असहज और असुरक्षित पाया गया। इस कारण सिक्के धीरे धीरे कागज़ की मुद्रा द्वारा बदल दिए गए। जो कागज़ी मुद्रा है, उसका श्रेय चीन को जाता है। चीन के लोग एक वर्ग फुट के हिरण के चमड़े का प्रयोग मुद्रा के रूप में करते थे और बाद में उन्होंने ही सर्वप्रथम कागज़ की मुद्रा का प्रयोग किया। यूरोप ने 200 वर्षों के बाद कागज़ की मुद्रा के बारे में जाना जब मार्को पोलो चीन की यात्रा पर गए थे। आज विश्व भर में कागज़ की मुद्रा के बदले समान राशि का भुगतान का वादा केंद्रीय बैंक द्वारा किया जाता है। इस वादे का आधार केंद्रीय बैंक द्वारा अधिकृत परिसंपत्ति होती है। तो कागज़ी मुद्रा का प्रयोग हम आज भी कर रहे हैं, जिसमें जो हमारा केंद्रीय बैंक है भारत में आरबीआई है तो आरबीआई द्वारा जो जारी नोट हैं, उनका प्रयोग जो है हम कागज़ी मुद्रा के रूप में करते हैं। अमूर्त मुद्रा मुद्रा सिक्के और बैंक नोट को जारी करना केंद्र और रिज़र्व बैंक के अधीन है। ये मुद्राएँ मूर्त मुद्रा को निरूपित करती हैं। भारत में एक रुपए का नोट और सभी मूल्य वर्ग के सिक्के केंद्र केंद्र द्वारा और शेष सभी नोट रिज़र्व बैंक द्वारा जारी किए जाते हैं। सभी बैंक मुद्रा के निर्माण में सहयोग करते हैं, जिसे मूर्त मुद्रा कहते हैं। सिक्के और मुद्रा नोट जब बैंक खातों में जमा होते हैं तो वे अमूर्त मुद्रा होते हैं। ऐसा इसलिए क्योंकि जमाकर्ता की मुद्रा बनी रहती है और यह एक पुस्तक में प्रविष्टि के रूप में निरूपित रहती है और बैंक द्वारा यह राशि जमाकर्ता की मांग पर वापस देने के लिए आश्वस्त किया जाता है।
आगे, बैंक में जमा राशि आदान प्रदान के माध्यम के रूप में होती है और इसका उपयोग चेक जारी कर भुगतान करने में या भुगतान अनुदेशों में किया जा सकता है। इस प्रकार यद्यपि मुद्रा बैंक में जमा किया जा चुका है, तब भी ये मुद्रा अपनी सभी लक्षणों और कार्यों के साथ निरंतर अस्तित्व में रहता है। क्रेडिट मुद्रा। क्रेडिट मुद्रा बैंकों ने अनुभव किया कि जमाकर्ता द्वारा जमा मुद्रा का मात्र एक छोटा सा हिस्सा ही उनके द्वारा नियमित रूप से निकाला जाता था। इस कारण यह उपयुक्त समझा गया कि इस मुद्रा का कुछ भाग अन्य लोगों को दिया जाए जो अपने व्यावसायिक उपयोग हेतु उधार लेने के लिए उत्सुक है। बैंक अपने जमाकर्ता की जमा मुद्रा का कुछ प्रतिशत नकद के रूप में रखकर उनकी मांग को पूरा कर सकते हैं और शेष राशि को निश्चित लाभ पर उधार दे सकते हैं। इस प्रकार उधार देने की प्रक्रिया में बैंक जमाकर्ता के जमा मुद्रा को बनाए रखते हुए अधिक मुद्रा का निर्माण करते हैं। प्लास्टिक की मुद्रा। मुद्रा का आधुनिक रूप प्लास्टिक मुद्रा है, जो क्रेडिट या डेबिट कार्ड के रूप में होती है। इनके उद्देश्य बिना मुद्रा के साथ रखने के जोखिम के लेन देन की मांग को पूरा करना है। बहुत समय से व्यापार के विस्तार और लोगों के देश भर और विश्व भर में भ्रमण के साथ यह पाया गया कि यात्रा के दौरान और खरीदारी के भुगतान को पूरा करने हेतु मुद्रा को साथ रखना मुश्किल और जोखिम भरा है। तकनीकी और दूरसंचार की उन्नति के साथ ही लोगों की पहचान और उनके बैंक खातों तक पहुँच किसी भी दूरस्थ केंद्र या विक्रय केंद्र तक विशेष रूप से बनाए गए कार्ड द्वारा संभव हो गई। इन कार्ड में जमाकर्ता की विस्तृत जानकारी होती है और एक पासवर्ड जिसे व्यक्तिगत पहचान संख्या I N कहते हैं, जिसके द्वारा उनके खाते तक पहुँच संभव होती है। ये तो हुई डिफरेंट टाइप्स ऑफ money के बारे में बात। अब हम बात करेंगे कि मुद्रा के कार्य क्या-क्या हैं। मुद्रा के कार्यों को दो शीर्षों के तहत वर्गीकृत किया जा सकता है। नंबर वन, प्राथमिक या मूल कार्य। नंबर दो, द्वितीयक या सहायक कार्य।
प्राथमिक कार्य, यह मुद्रा के मुख्य कार्य हैं जो इसके प्रमुख उद्देश्यों को पूरा करने हेतु आवश्यक हैं। नंबर एक, आदान प्रदान का माध्यम। मुद्रा के आदान प्रदान के माध्यम से तात्पर्य उसके सभी प्रकार की वस्तुओं और सौदों में भुगतान हेतु उपयोग होने से है। इसके लिए इसमें सभी में साधारण स्वीकार्यता का गुण आवश्यक है। मुद्रा के इस कार्य द्वारा क्रय और विक्रय को एक दूसरे से स्वतंत्र रूप से पूरा किया जा सकता है। इस तरह यह व्यापार और संबंधित लेन देन अर्थात भुगतान और प्राप्ति को सुगम बना देता है। मान का मापन या मूल्य का प्रमाण। मुद्रा के मूल्य का प्रमाण से तात्पर्य है कि यह एक सामान्य इकाई की तरह कार्य करता है, जिसमें सभी वस्तुओं और सेवाओं की कीमत व्यक्त की जाती है। सभी वस्तुओं और सेवाओं को एक ही इकाई में, मुद्रा में सीमित करने से उनके बीच आदान प्रदान का अनुपात ज्ञात करना सरल हो जाता है और उनकी सापेक्ष कीमत की गणना और कीमत की तुलना करना भी आसान हो जाता है। इसी कारण से मुद्रा को गणना की समझा जाता है। यह कार्य व्यापार के खातों को नियमित करने को भी सुगम बना देता है और जो कि अन्यथा संभव, असंभव है। मुद्रा के द्वितीय कार्यों में भुगतान के विलंबित मानक, मुद्रा का भुगतान के विलंबित मानक के रूप में तात्पर्य है कि वो सभी भुगतान जो भविष्य में होने हैं, उनके मानक के रूप में कार्य करता है। कभी-कभी वस्तुओं और सेवाओं का आदान प्रदान हो जाता है, पर भुगतान तुरंत नहीं होता। इस तरह के लेन देन में भविष्य में समझौते के लिए कीमत के निर्धारण को मुद्रा सुगम बना देता है। मुद्रा का यह कार्य महत्वपूर्ण है क्योंकि इसने उधार लेने और देने की प्रक्रिया को सुगम बना दिया है और इसी के द्वारा बैंक और वित्तीय संस्थाओं का निर्माण हुआ है। मानों का भंडार, कीमत के संग्रह में संपत्ति के किसी भी रूप को सहेज कर रखना जिसका भविष्य में किसी कीमत में आदान प्रदान हो सके, इसके द्वारा यह वर्तमान से भविष्य में खरीदारी की ताकत को मोहलत देती है। हालाँकि मुद्रा को किसी भी रूप में संग्रह कर सकते हैं। मुद्रा के संग्रह का सबसे आसान और किफायती तरीका है। यह किसी भी व्यक्ति को आकस्मिक, अपूर्वमाननीय आपात स्थिति से निपटने और भविष्य के ऋण को चुकाने में सुरक्षा प्रदान करता है।
मान का स्थानांतरण। मान के स्थानांतरण से तात्पर्य टिकाऊ और अचल वस्तुओं के एक जगह से दूसरी जगह के मान के स्थानांतरण से है। मुद्रा द्वारा कोई भी व्यक्ति उसकी अचल संपत्ति को किसी भी विशेष स्थान पर बेच सकता है और अन्य स्थान पर खरीद सकता है। यह कार्य मशीनों, क्षेत्र और वस्तुओं को गतिशीलता प्रदान करता है।
Bank, a term that has become an integral part of our lives. From saving money, booking online tickets, taking a loan, to any other money-related operations. Banks have become the bridge that connect us with money. But how did they come into existence all of a sudden? Let's turn over the pages of banking history. The first banking system was started in Italy. In the Middle Ages, Italians used to carry out their commercial trading and transactions sitting on a bench. In Italian, the word banco refers to a bench. With the intervention of many clients and customers, the word banco underwent changes and became bank. Technically, banking system was started right in the Paleolithic age with the advent of barter system. People exchanged and traded goods they already had for things they needed. It was beneficial up till the point when people felt that they required a common commercial tool for trading. As gold was commonly used by everyone, people started using gold coins as a trading tool, which led to the birth of banks. The inception of banks was mainly due to two kinds of people, the merchants and the goldsmiths. The traditional banking system was initiated through the concept of safe deposits. When the merchants traveled all over the world, they needed a place to safeguard their gold coins. Hence, they approached the goldsmiths to store these surplus gold in their safety vaults. This is how safe deposits came into existence. When the money was idle in the safety vault, the goldsmith started lending it to people, earning an interest from it. He also gave a part of the profit to the merchants as an incentive, encouraging them to deposit more gold coins with him. This paved way for the savings bank or deposit scheme in the later stages and is still considered to be one of the safest investment plans. These can be rightly called the stepping stones to the conventional banking system. The world's first bank is the Bank of St. George in Italy, which was founded in 1407, whereas Monte dei Paschi is the oldest surviving bank since its inception in 1472. With technological advancement, the whole banking process is now confined to small mediums like computers and mobiles, which have made banking a simpler process. Just a click on your computer and you're into the money world in no time.